समय शाम, पात्र, राजा, वनरक्षक, सरदार। स्थान, जंगल का रास्ता। राजा जंगल से निकलकर एक रास्ते के किनारे खड़ा है। राजा, यकायक पहुंचकर। यहाँ तो किसी के घर का रास्ता है। यह सबके लिए खुला नहीं हो सकता। खड़े खड़े होठों पर उंगली रखकर। मैं राजा हूँ। आश्चर्य है। अंधेरा मेरी कुछ भी परवाह नहीं करता। वह बढ़ता ही आ रहा है। मामूली आदमी की तरह मैं भी भूल भटक सकता हूँ। पूरा पश्चिम, उत्तर, दक्षिण दिशाएँ भी जो मेरा आतंक मनाती हैं। उस समय सब चुप हैं। दरबार में बढ़ बढ़कर बातें करने वाले मेरी बुद्धि इस समय नहीं बता सकती कि मैं किधर जाऊँ। और ये बढ़िया बढ़िया चमकीले कपड़े ओ मुझे बहुत भारी लग रहे हैं। आज मेरा सारा अभिमान मुझे झूठा जा पड़ रहा है, हंसता है। अच्छा हुआ, मुझे पता तो चल गया कि मैं वास्तव में राजा ही नहीं, मनुष्य भी हूँ। किसी की आहट सुनता है, कोई आ रहा है। मुझे क्या करना चाहिए? क्या कुछ राजापन दिखाऊँ? नहीं नहीं, फेंको इस राजापन के ढोंग को, मनुष्य होने का लाभ लो। वन रक्षक का प्रवेश। वन रक्षक, आज मैं बदमाश को पकड़ पाया। तुम कौन हो? राजा, मैं बदमाश नहीं, तुमको विश्वास दिलाता हूँ। वन रक्षक, अच्छी बात है। किसने बंदूक चलाई? राजा, मैंने नहीं चलाई। वन रक्षक, तिरस्कार के स्वर में, तुम झूठ बोलते हो। राजा, मन में, झूठ बोलता हूँ? कैसे दुख की बात है कि मैं राजा होकर एक अपराधी की तरह सुन रहा हूँ। प्रकट में, तुम मेरी बात का विश्वास करो भाई, मैंने बंदूक नहीं चलाई। वन रक्षक अच्छा अच्छा इधर आओ, तुमने राजा के एक हिरण को गोली मारी। क्या नहीं मारी? राजा, नहीं, सचमुच नहीं, मैं खुद राजा का बहुत सम्मान करता हूँ। मैंने भी गोली की आवाज़ सुनी है और मुझे भय है कुछ चोर या डाकू जंगल में छिपे हुए हैं। वन रक्षक, मुझे यकीन नहीं। खैर, तुम कौन हो? तुम्हारा नाम क्या है? राजा, गंभीर होकर, मेरा नाम? वन रक्षक, हाँ तुम्हारा नाम। तुम्हारा कोई नाम तो होगा ही, क्या नहीं है? तुम कहाँ रहते हो और करते क्या हो? राजा, इन्हीं प्रश्नों के उत्तर देने का मुझे अभ्यास नहीं है। वन रक्षक, हो सकता है, पर यही प्रश्न है जिनके उत्तर देने में सच्चे आदमी को डर नहीं लगता। खैर, अगर तुम अपने बारे में कोई साफ उत्तर नहीं देना चाहते हो तो मत दो, मगर तुम जाना कहाँ चाहते हो? चलो, मैं तुम्हें बाहर निकाला हूँ।
राजा, शुद्ध होकर, तुम किस अधिकार से? वन रक्षक, मैं राजा का वन रक्षक पुंडरिक हूँ, इस अधिकार से। राजा, गौर से देखकर, पुंडरिक? वन रक्षक अकड़ के साथ, जी हाँ पुंडरिक। किसी आदमी को जिस पर मुझे शक होता है और जब तक वह अपना परिचय जितना तुमने दिया है उससे अधिक नहीं देता, मैं इस राह से नहीं जाने देता। राजा, अच्छी बात है भाई, मुझे बड़ी खुशी है कि मेरी तरह तुम भी राजा के एक अच्छे अफसर हो, अगर तुम विश्वास करो। वन रक्षक, नहीं, तुम विश्वास के पात्र नहीं हो। राजा, मैं राजा का एक अफसर हूँ। मैं राजा के साथ इस जंगल में शिकार खेलने के लिए आया था और यहाँ राह भूल गया हूँ। जंगल में मुझे रात हो गई और मैं घर से बहुत दूर पड़ गया हूँ। वन रक्षक, इसमें सच्चाई की कमी है। अगर तुम शिकार को निकले थे तो तुम्हारा घोड़ा कहाँ है? राजा, घोड़ा थक कर गिर पड़ा, मैंने उसे छोड़ दिया। वन रक्षक, यदि मैं तुम्हारी बात का विश्वास ना करूँ? राजा, मैं झूठ नहीं बोलता, भले आदमी। वन रक्षक, वाह वाह, दरबार में रहते हो और झूठ नहीं बोलते। राजा, खैर तुम जैसा समझो, मगर मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ। यह मैं तुमको विश्वास दिलाता हूँ। कहो तो प्रमाण दिखा दूँ कि मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ। जेब से एक रुपया निकालकर और पुंडरिक की ओर बढ़ाकर, यह लो इनाम और रात को मुझे अपनी झोपड़ी में रहने दो। वन रक्षक राजा का मुँह देखता है। राजा, यदि यह कम हो तो सवेरे तुम जो कहोगे वही तुमको दूँगा और खुश कर दूँगा। वन रक्षक जोर से हंसकर, ओहो, अब मैंने माना कि तुम दरबारी हो। आज के लिए एक छोटी सी रिश्वत और कल के लिए एक बड़ा सा वादा, एक ही सांस में दोनों। मगर मेरे दोस्त पुंडरिक दरबारी नहीं है। राजा क्रोध से, तू एक नीच आदमी है, जबान संभाल कर नहीं बोलता। मैं तेरे बारे में अधिक जानना चाहता हूँ। वन रक्षक लापरवाही से, तू और तेरे शब्द को इस तरह लापरवाही से मत फेंको। मैं भी उतना ही भला आदमी हूँ जितने तुम हो। राजा शांत होकर, क्षमा करो मित्र। वन रक्षक मुस्कुराकर, मैं क्रोध में नहीं हूँ, पर जब तक तुम्हारी सच्चाई पर मेरा संदेह है तब तक मैं तुमसे विशेष प्रेम भाव नहीं खिला सकता।
राजा, तुम ठीक कहते हो, पर मैं तुम्हें कैसे विश्वास दिला सकता हूँ? वन रक्षक, ओह, तुम जैसा मुनासिब समझो, करो। राजधानी यहाँ दस मील पर तो है। तुम अभी राजधानी जाना चाहो तो मैं तुम्हें रास्ता बताऊँगा। और अगर तुम रात भर इस गरीब के घर में टिकना पसंद करो तो मेरे सिर आँखों पर रहो। सवेरे मैं तुम्हारे साथ चलूँगा। राजा, क्या तुम अभी साथ नहीं चल सकते? वन रक्षक, नहीं, चाहे तुम राजा ही क्यों ना हो। राजा, तब तो चलो, मैं तुम्हारे घर में रात काटूँगा। घोड़े पर सवार एक सरदार का प्रवेश। सरदार, महाराज कुशल से तो हैं? महाराज के लिए हमने सारा जंगल छान लिया। वन रक्षक चकित होकर आँखें फाड़कर, कौन? महाराज? तब तो मुझसे बड़ी भूल हुई, घुटने टेक कर। महाराज, आपके साथ जो मैंने ठिठाई की, उसे क्षमा कीजिए। राजा तलवार खींचता है। वन रक्षक, महाराज, आप अपने उस सेवक का वध निश्चय ही नहीं करेंगे जिसने ईमानदारी से अपना कर्तव्य पालन किया है। राजा, नहीं मेरे सच्चे और बहादुर मित्र, मैं तुम्हें क्षमा नहीं कर सकता। मैं तुम्हारे जैसे नेक और सच्चे आदमियों के सम्मान का ऋणी हूँ। उठो, राजरतन पुंडरिक उठो। अपनी पदवी का प्रमाण और मेरी प्रसन्नता का चिन्ह या तलवार लो। तुमने हमें जो सुख दिया है, उसके लिए एक हज़ार रुपये सालाना का पुरस्कार तुम्हें जीवन भर मिलता रहेगा। पुंडरिक, महाराज, पुरस्कार कैसा? मैंने तो मात्र अपना कर्तव्य निभाया। राजा तलवार देता है। पुंडरिक घुटने टेक कर उसे दोनों हाथों से लेता है और माथे से छुआता है। फिर खड़े होकर राजा को प्रणाम करता है। राजा, पुंडरिक पुंडरिक, महाराज। राजा, चलो, हमें महल तक पहुँचा जाओ। आज तुम हमारे मेहमान रहोगे। पुंडरिक प्रसन्न होकर सिर झुकाकर, जो हुक्म महाराज। राजा सरदार के घोड़े पर सवार होता है। उसके आगे पुंडरिक रास्ता दिखाता चलता है और सरदार राजा के पीछे जाता है। पर्दा गिरता है। राम नरेश त्रिपाठी।